अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो SSC का कोई एग्जाम है, बैंकिंग का एग्जाम है या RAILWAYS का एग्जाम है, इस पॉइंट पे जो बेस्ट बैच आप लगा सकते हैं वो है 15 नवंबर से स्टार्ट होने वाला AGNI Batch। इसमें हमारी पूरी टीम आपको मिलकर पढ़ाने वाली है एंड सभी के सभी SSC cgl का एग्जाम अपने समय में क्रैक कर चुके हैं, तो हमारे एक्सपीरियंस का पूरा फायदा आपको होने वाला है एंड पूरा का पूरा सिलेबस आपको इस बैच में कवर कराया जाएगा, चाहे वो आपका मैथ्स हो, चाहे वो इंग्लिश हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे general awareness हो, करंट अफेयर्स हो, सब कुछ इसमें कराया जाएगा। एंड थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिस पे भी खास ख्याल रखा जाएगा कि जो लेटेस्ट पेपर्स हुए हैं वो सब भी आपको क्लास में अच्छे से प्रैक्टिस कराए जाएं। ये बैच टिल एग्जाम चलने वाला है, थाउजेंड प्लस आवर्स का बैच है और Unacademy Plus पे आप अगर नहीं है किसी वजह से तो आप PMYT discount code का इस्तेमाल करके प्लस पे आ सकते हैं और इस बैच को देख सकते हैं। इसका लिंक आपको इस वीडियो के साथ मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं आप सभी से क्लासेस में। आप इसे ट्राई करो। हर सवाल को आंसर देने के मैं आपको करीब पाँच सेकेंड दूंगा। Dash was the first and only Muslim woman to ever sit on the throne of Delhi. सवाल यह है कि दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाली एकमात्र कौन सी ऐसी महिला है जो इनमें से आंसर करेक्ट होगा? फातिमा अल फिहरी, शराजत अल दुम, गेवहर सुल्तान या फिर रजिया बेगम। अब ये इसका करेक्ट आंसर होगा, मुझे उम्मीद है आपने दे दिया होगा ऑप्शन नंबर फोर। रजिया बेगम को रजिया सुल्तान के नाम से भी जाना जाता है। दोनों ही नाम आपको मिलते हैं। यहाँ पर आपको जो दिखा है वो आपको मिला है रजिया बेगम। आपको जो पॉइंट ध्यान से समझने हैं वो ये समझना है कि ये बैठी हैं दिल्ली की थ्रोन पे 1236 से लेकर 1240, आप कहोगे करीब करीब चार साल के लिए बैठी हैं और ये इल्तुतमिश की बेटी हैं, उनके चार बेटे थे। थोड़ा थोड़ा आपको आइडिया होना चाहिए पूरी स्टोरी का, तभी आप History को अच्छे से समझ पाओगे। लेकिन उन्हें लगता था कि चारों में से कोई भी ऐसा नहीं है जो केपेबल हो उस सीट के लिए, इसलिए उन्होंने अपनी बेटी को उस सीट पर बैठाया। अपनी उनकी डेथ के बाद इनका बैठना उस पर तय था, लेकिन कुछ समय के लिए उनका बेटा बैठा। फाइनली इन्होंने रिवोल्ट करके खुद उस सीट पर चार साल के लिए विराजमान हुए। उसके बाद इनकी जो मृत्यु हुई, इन्हें किसने मारा? इन्हें मारा दल चालीसा ने। अब ये दल चालीसा कौन है? उस समय ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स, आप आज के टाइम की कैबिनेट समझ सकते हो, उन्होंने मारा था। और इनके मरने के बाद जो नेक्स्ट रूलर बना था वो आपका बना था बहराम शाह। पॉइंट आपको ध्यान होने चाहिए, बना था 1240 से लेके 1242 तक। इस टाइप से आप चीज़ों को कवर करो। और मैं आप सबको बता देता हूँ कि अगर आपको History प्रिपेयर करने में दिक्कत आ रही है तो मेरा खुद का भी सेशन चल रहा है Unacademy Plus पे, आप उसे भी रेफर कर सकते हो एंड उसके साथ साथ सभी एजुकेटर्स के सभी कोर्सेज भी उसके अंदर इंक्लूड है। आगे चलते अगला सवाल देखते हैं। Who among the following was one of the governors during the reign of Alauddin Khilji? अब अलाउद्दीन खिलजी जो है इन्हें माना जाता है खिलजी डायनेस्टी का सबसे महान सुल्तान। उनके शासनकाल में इनमें से कौन ऐसा है जो इनका एक गवर्नर था? जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर वन, गियासुद्दीन तुगलक।
गियासुद्दीन तुगलक जो था इनके टाइम पे आप कहोगे गवर्नर था। और मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, जो खिलजी खिलजी डायनेस्टी बनाई थी वो बनाई थी जलालुद्दीन खिलजी ने। ये जो सेकंड ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख रहा है, इन्होंने खिलजी डायनेस्टी बनाई थी और इन्हीं को मारकर धोखे से इन्होंने अपना शासनकाल की शुरुआत करी थी। आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है अलाउद्दीन खिलजी के बारे में, जो स्टार्टिंग करी थी इन्होंने इन्हें धोखे से मारा था। आप कहोगे खिलजी ने जलालुद्दीन को धोखे से मारा था, जलाल बोला जाता है इन्हें। उसके बाद लेकिन इन्होंने काम बहुत बढ़िया करे, इनका जो साम्राज्य था उसे बहुत अच्छा माना जाता है। तो जो एंड हुआ था, एंड में इनका बुरे तरीके हुआ। तो फाइनली एक अप एंड डाउन्स वाला जीवन इनके शासनकाल में लोगों को और इन्हें खुद को देखने को मिला था। मुझे उम्मीद है बात आपको समझ आ गई होगी। और हाँ, एक और इम्पॉर्टेंट बात, इन्हीं के दरबार में एक कवि थे जिनका नाम था आमिर खुसरो। आपने सुना होगा ये नाम आमिर खुसरो, इससे काफ़ी बार सवाल बनता है। इन्हें बोला जाता है पैरट ऑफ इंडिया। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है, किसी न किसी एग्जाम में आपको देखने को ज़रूर मिलेगा, अपने नोट्स में ज़रूर नोट कर लेना ये बात। कौन किसके शासनकाल में आमिर खुसरो थे जिन्हें पैरट ऑफ इंडिया कहा जाता था? अलाउद्दीन खिलजी। ये नाम जो है और इनका जो निकनेम है ये आपस में बहुत अच्छे से रिलेट करते हैं, इसे आपको अपने पास नोट करके रखना है। अगला सवाल देखते हैं। The Khajuraho temples are located in the state of what? कौन से स्टेट में? अब ये कहने को स्टैटिक का सवाल है, कहने को History का सवाल है, लेकिन अपने लिए मैटर ये करता है जहाँ पर जो सवाल दिखे हमें उसका आंसर आना चाहिए। सिंपल सी ये बात है, बस फटाफट से बताओ भाई। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, मध्य प्रदेश। ये जो टेम्पल है खजुराहो टेम्पल से मध्य प्रदेश के अंदर लोकेटेड है। फटाफट से बताओ मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है। इसी टाइप से चीज़ों को लिंक करते चलते हैं जिससे लॉन्ग टर्म में आपको बहुत ज़्यादा फायदा होता है। भोपाल आपको अगर आप आंसर दे रहे हैं तो बिल्कुल सही आंसर है। अगला सवाल देखते हैं। Which one of the following was not a condition laid down in the Gandhi Irwin pact? अब आपको जो जो चीज़ें ध्यान रखनी है मॉडर्न इंडिया की, सबसे पहले तो गांधी जी से एसोसिएटेड जो जो हुआ है, जितने इनके सत्याग्रह हैं, सबसे पहला कहाँ हुआ या फिर किस सीक्वेंस में कौन कौन से पैक्ट आए, साइमन कमीशन, ये जो छोटे छोटे पॉइंट्स हैं मैक्सिमम सवाल इन्हीं से बनते हैं। बहुत ज़्यादा डेप्थ में हमें नहीं जाना। तो जो मेन मेन के पैक्ट हैं, डील्स हुई हैं, कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं, चाहे वो फर्स्ट हो सेकेंड हो, वो सभी चीज़ें आपको अच्छे से कवर करनी है। मैक्सिमम सवाल आपको वहीं से देखने को मिलते हैं मॉडर्न इंडिया में। इसका जो आंसर है वो ये है कि गांधी इरविन पैक्ट जो हुआ था उसमें ये खादी प्रोडक्शन पे जो टैक्स हटाना था इसकी बात बिल्कुल भी नहीं हुई थी। बाकी तीनों पॉइंट कवर करे गए थे कि participation in the second in the round table conference by Indian National Congress था, रिमूव ऑफ सॉल्ट टैक्स जिसे आपने सुना होगा डांडी मार्च से एसोसिएटेड है जो, the Indian National Congress should stop the civil disobedience movement. Basically यही आपस में था कि वो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करेगी, सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट हटाएगी और बदले में वो सॉल्ट टैक्स आपका हटा देंगे। आगे चलते हैं। इसका correct answer for your reference option number one है कि ये नहीं था, नहीं पे ध्यान देना, ऐसा मत समझना कि ये था।
The dash was a group of seven members of parliament from the UK United Kingdom constituted to suggest constitutional reforms for British India. फटाफट से आंसर ट्राई करो। मुझे उम्मीद है आपने आंसर दिया होगा option number four. Simon commission जो थी, जो एसोसिएटेड है 1927-28 से, 27 में बनी, 28 में आई, ये वो है, आपने एक सिंबल सुना होगा, एक स्लोगन है बहुत फेमस, साइमन गो बैक। ये सात मेंबर ऑफ सात एमपीज थे यूके के जो आए थे, जो कि ब्रिटिश इंडिया के लिए नए कॉन्स्टिट्यूशन रिफॉर्म सजेस्ट करने के लिए बुलाए गए थे। करेक्ट आंसर है option number four, Simon commission. आगे चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं। Dash was the first Mughal emperor in India. अब जो पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं मैं आपको बता देता हूँ। एक तो दिल्ली सल्तनत से बहुत सवाल आते हैं अगर मैं मिडीवल की बात करता हूँ तो। डायनेस्टीज का सीक्वेंस जो है, जैसे मैं बात करूँ स्लेव या ममलुक, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोधी, सीक्वेंस एक तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इंपॉर्टेंट है जो मुगल साम्राज्य है, इसकी मुगल डायनेस्टी का जो सीक्वेंस है, बाबर, हुमायूं, ये जो क्यों इंपॉर्टेंट है ये भी मैं आपको बताता हूँ। अगर किसी को नहीं पता है अभी नोट कर लो अपने पास। ये जो सीक्वेंस है जनरली आप इसे भाजसा के ट्रिक से याद करते हो, ये सीक्वेंस बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस सीक्वेंस से ही सिर्फ एक इस सीक्वेंस से कितने सवाल बनेंगे अभी मैं आपको दिखाऊंगा। सवाल नंबर एक आपको स्क्रीन पर दिख रहा, दिख रहा है। अगर सिंपली आपको सीक्वेंस याद है कि पहले ये आए, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, तो क्लियरली आप मेंशन कर सकते हो कि सबसे पहले बाबर आए, उसके बाद हुमायूं आए, फिर अकबर आए, उसके बाद जहांगीर आए, फिर शाहजहां आए, फिर औरंगजेब आए। तो करेक्ट आंसर इसका होगा बाबर। आगे सवाल देखो, the leading light of the Ram cult was saint poet dash who also wrote the poem Ramcharitmanas. अब अगर आपको पहली लाइन से कुछ भी नहीं समझ आता तो भी इसका आंसर आप दे सकते हो। अगर आपको सिंपली पता है रामचरितमानस किसने लिखी थी, तुलसीदास ने लिखी थी। अगर ये वाला पॉइंट भी आपको पता है, who also wrote the poem, ये हिंट आपके लिए होता है कि अगर आप यहाँ तक कुछ नहीं समझ पाए तो भी आप इसका आंसर दे देंगे। आगे चलते हैं। The terms Jat and Sawar are related to which of the following administrative systems? फटाफट से ट्राई करो, पाँच सेकंड देता हूं मैं। देखो आपको क्वेश्चंस को ना सिर्फ ऐसे नहीं कि क्वेश्चन देखा आंसर देगा, थोड़ा बहुत अगर आप स्टोरी को साथ लिंक करोगे तो ही आपके लिए फ़ायदा होगा, क्योंकि History है। देखो History को एक History स्टोरी की तरीके पढ़ना पड़ेगा, जिस क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस में काम हुए हैं उस तरीके अगर आप इसे समझोगे तो ही आपके लिए लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स देगा ये।
मनसबदारी सिस्टम जो है, जो आपका एसोसिएटेड है अकबर के शासनकाल में, मनसबदारी सिस्टम से जुड़े हैं ये दोनों टर्म। बेसिकली ये आप कहोगे कितने घुड़सवार दिए जाते थे, ये जो टर्म्स हैं ये सब के सब मनसब कितने, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको कहता हूँ चार हज़ार का मनसब दिया किसी को राजा ने, तो आप बोलोगे कि उसे वो एरिया दिया एंड चार हज़ार की सेना की टुकड़ी दी, ऐसे बोला जाता है। ऐसा नहीं है कि चार हज़ार एरिया दिया, एक एरिया प्लस जो आगे नंबर लगा हुआ है उसे आप कहोगे कि इतने सेना की टुकड़ी उसे दी उस एरिया पे रूल करने के लिए, उस एरिया को कंट्रोल करने के लिए, उस एरिया को एडमिनिस्टर करने के लिए। आगे चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं। Akbar was succeeded by his son Salim who took the title of dash meaning conqueror of the world. अब देखो यहाँ पर ही कहानी रुक जाती है, इसके आगे तो आपके लिए सिर्फ और सिर्फ हिंट है कि Akbar was succeeded by his son. यहीं पर आपको पता होना चाहिए कि अकबर के बाद कौन आया था। मैंने अभी आपको एक सीक्वेंस दिखाया था, देखो ये सीक्वेंस जो अभी मैंने आपको मेंशन करा था, अगर आपको ये सिंपली ये सीक्वेंस भी याद है तो दूसरा सवाल भी आप इजीली बना सकते हो कि अकबर के बाद आया था जहांगीर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, जहांगीर। इन्होंने टाइटल लिया था जहांगीर का, meaning conqueror of the world. Akbar के बाद बैठा था सीट पर जहांगीर, जिसका बचपन का नाम था सलीम। और ये भी आप कहोगे जो सूफी सेंट थे सलीम चिश्ती, उनके नाम पे रखा गया था, अकबर ने ही रखा था ये पॉइंट, क्योंकि अकबर जो हुआ था उन्हीं की दरगाह के अंदर हुआ था। आप ऐसा समझ सकते हो जहाँ वो रहते थे वहीं पे जो है, सॉरी जहांगीर वहीं पर हुआ था, इसलिए उनके नाम पर ही रखा था अकबर ने ये नाम कि सलीम के यहाँ हुआ है तो आज से आपका नाम सलीम है। आगे चलते हैं। Humayun's heir dash was born in exile and was only thirteen years old when his father died. Humayun का हायर यानी हुमायूं का जो बेटा था वो एग्जाइल में हुआ था, सिर्फ तेरह साल का था वो जब उसके पिता की मृत्यु हो गई थी। अगेन क्वेश्चन नंबर थ्री सिंपली उसी सीक्वेंस से कि बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, यानी हुमायूं का हायर कौन है, सीधा सीधा अकबर। ये जो पैटर्न है बहुत इंपॉर्टेंट है, लोग History में कुछ भी पढ़ते रहते हैं रैंडम, वो काम बिल्कुल नहीं करना आपको। जो सीक्वेंस है, जो पैटर्न है, जहाँ से मैक्सिमम सवाल बने हैं, सबसे ज़्यादा आपको वहाँ पे फोकस करना है। ऑप्शन नंबर फोर अकबर होगा इसका सही answer. The Victoria Memorial conceived by Lord Curzon represents the architectural climax of that city. अब कहानी बहुत लंबी चौड़ी दे रखी है सेंटेंस में, लेकिन सिंपल सा सवाल ये है कि विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ पर है। विक्टोरिया मेमोरियल आपका कोलकाता में है। सिंपल सा इतना सा सवाल है, ये डिटेल आपको सिर्फ समझाने के लिए, कंफ्यूज करने के लिए दे रखी है। अगर विक्टोरिया मेमोरियल के बारे में आपको सीधा पता है तो आप सीधा सीधा आंसर मार सकते हो कि वो कहाँ पर है भैया, बस बात खत्म। आगे चलते हैं। The Red Fort and Jama Masjid in Delhi stand out as towering achievements of architecture during the reign of dash.
औरंगजेब, शाहजहां, अकबर या फिर जहांगीर। देखो, लाल किला, जामा मस्जिद, ताजमहल और बहुत सारी और चीज़ें बनवाई थी। आप कहोगे पहले आगरा में, फिर दिल्ली में शाहजहां ने। और ये अगर आपको जामा मस्जिद में कंफ्यूजन भी होगा तो लाल किले का आपको पता होना चाहिए कि शाहजहां ने ही वो बनवाया था। तो इसका करेक्ट आंसर होगा आपका शाहजहां। और कहा भी जाता है कि इनका जो रेन था उसे गोल्डन एज ऑफ आर्किटेक्चर भी कहा जाता है, क्योंकि उस पॉइंट पे जो आर्किटेक्चरल अचीवमेंट्स वो बिल्कुल एपिटोम पे थे, मैक्सिमम लेवल पे थे आपके देश के इतिहास में। ऑप्शन नंबर टू है इसका सही answer, Shahjahan. Who had built Taj Mahal? Again देखो, एक आपको सिर्फ डायनेस्टी जो है मुगल डायनेस्टी से ही आपने देखा होगा, कम से कम चार पांच सवाल अब तक आ चुके हैं। सबसे इंपॉर्टेंट एक तो मुगल डायनेस्टी है, अपने पास नोट कर लो। सबसे पहले मिडीवल में आपको ये पॉइंट पढ़ना है मुगल डायनेस्टी के बारे में। उसके अलावा दिल्ली सल्तनत, इसका जो सीक्वेंस है, इसके थोड़े बहुत ईयर है, कहाँ से स्टार्ट होके कहाँ तक जाती है, अभी आपको मैं इसी सेशन में बताने वाला हूँ। ये सब पॉइंट्स आपको बहुत अच्छे से कवर करने हैं, कौन सा क्या सीक्वेंस है, जो भी जितनी भी इसके बीच में आती है अलग अलग डायनेस्टी, सब आपको सीक्वेंस में याद करनी है। सवाल यह है कि ताजमहल किसने बनवाया था अपनी वाइफ मुमताज़ महल के लिए along the banks of Yamuna river in Agra. अब बहुत सारी एक्स्ट्रा डिटेल आपके दे रखी है, इतना सा डिटेल आपके लिए बहुत है। ताजमहल किसने बनवाया? ताजमहल बनवाया शाहजहां ने। आगे चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं। Which of the following was the most important characteristic of India's trade during the colonial period? यानी ये बात कर रहे हैं मॉडर्न इंडिया के आपके ब्रिटिश रूल की। ब्रिटिश रूल पे जो हमारा ट्रेड था, इंडिया का जो ट्रेड था, मान लो किसी और कंट्री से मैं बात करता हूँ, उसकी सबसे ज़्यादा खासियत क्या थी कि हम मंगवाते कम थे। ये एक्सपोर्ट डेफिशिएंसी, हम एक्सपोर्ट कम करते थे। हम इम्पोर्ट डेफिशिएंसी, आप कहोगे कि पहला पॉइंट है मंगवाते क्या ज़्यादा थे, इम्पोर्ट क्या हम मंगवाते कम थे। दूसरा पॉइंट है एक्सपोर्ट डेफिशिएंसी, क्या एक्सपोर्ट कम करते थे, एक्सपोर्ट हम बहुत ज़्यादा करते थे। पॉइंट को समझो, ये जो चौथा पॉइंट है ये सबसे मेन है, क्योंकि इम्पोर्ट से इतना लेना देना था ही नहीं। बेसिकली जो हमारे यहाँ सामान बनता था हम उसे भेजते थे। जनरली जो यूके है आपका, इंग्लैंड है, लंदन है, उस पॉइंट पे वो सप्लाई होता था, जिसकी वजह से आप कहते हो कि अंग्रेजों ने हमारा देश खाली भी कर दिया है। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर होगा export surplus. That is that was the most important characteristic of India's trade throughout the colonial period. On March 23rd, India observes Dash Day as a tribute to Bhagat Singh, Sukhdev and Rajguru on their death anniversary. तेईस मार्च को क्या मनाया जाता है, कहने को स्टैटिक का भी सवाल है, History का भी सवाल है, और आप कहोगे कि एग्जाम के लिए भी आपके लिए रेलिवेंस रखता है। फटाफट बताओ भी, प्रोटेस्ट डे, शहीद दिवस, ट्रिब्यूट डे या विद्रोह दिवस। अब यहाँ पर आपको जो ध्यान रखना है वो रखना है शहीद दिवस। तेईस मार्च को मनाया जाता है शहीद दिवस। किस किस लिए मनाया जाता है? क्योंकि इनकी डेथ एनिवर्सरी है उस दिन, भगत सिंह की, सुखदेव की और राजगुरु की।
Which Indian monument was built by Maharaja Sawai Pratap Singh in the year 1799? फटाफट से ट्राई करो भाई। मैटनचेरी पैलेस, लेह पैलेस, हवा महल या फिर मैसूर पैलेस। अब इसे आइडिया भी आप लगा सकते हो अगर आप समझते हो कि ये जो पर्सन है कौन से एरिया से एसोसिएटेड है। आपको मैं बताता हूँ ये राजस्थान से एसोसिएटेड है, और डिटेल में जाऊँ तो जयपुर से एसोसिएटेड है। और आपको पता है अगर कि हवा महल कौन से शहर के अंदर है तो भी आप सिंपली आंसर बता सकते हो। इसका करेक्ट आंसर हवा महल होगा। ये 1799 में महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने बनवाया था। द कुतुब मीनार, ये बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत सारे बच्चे इसे गलत करके आए हैं। इसका आंसर ऑप्शन नंबर टू दे के आए हैं। फटाफट से एक बार आप ट्राई करो। The Qutub Minar was named after the Sufi saint dash. फटाफट ट्राई करो। अलाउद्दीन सबीर कलियारी, कुतुबुद्दीन ऐबक, सैयद वहीद अशरफ या ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। अब यहाँ पर SSC ने आपको थोड़ा सा सवाल को इजी बनाने के लिए ये भी हिंट दिया था कि सूफी सेंट की बात हो रही है, तो कुतुबुद्दीन ऐबक एक सूफी सेंट नहीं, आप कहोगे एक स्लेव था। आपको शायद आइडिया होगा मोहम्मद गोरी का स्लेव था और इनका स्लेव इंटर्न इल्तुतमिश था, जिसे स्लेव ऑफ स्लेव बोला जाता है। आपको इस सीक्वेंस ज़रूर ध्यान में रखना है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि स्लेव डायनेस्टी किसने स्टार्ट करी थी, उस केस में भी आप कहोगे कि सबसे पहले आप कहोगे कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनाई थी, लेकिन इल्तुतमिश को रियल फाउंडर बोला जाता है, जो कि इनके इंटर्न गुलाम थे। ये जो बनाया था, बनवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। अगर मैं कुतुब मीनार की आपसे बात करता हूँ, बनवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने, लेकिन किसके नाम पे बनवाया था? अपने गुरु के नाम पे आप कहोगे कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पे बनवाया था। और ये पूरा नहीं बनवा पाए थे। मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ, अगर मैं यहाँ कुतुब मीनार बनाता हूँ आपको थोड़ा बहुत इसके बारे में पता होना चाहिए। सबसे ऊंची मीनार है 73 मीटर की, पाँच मंजिला इमारत है और इसका जो पहला फ्लोर है सिर्फ यही वाला बनवा पाया था कुतुबुद्दीन ऐबक। और इसके बाद की जो चारी, चारों मंजिल है ये बनवाई थी इसी के गुलाम और इससे अगला जो रूलर आता है उसने, इल्तुतमिश ने इससे आगे की बनवाई थी। और इसके बाद आपको ध्यान रखना है कि कुतुबुद्दीन ऐबक में किस किस का कंट्रीब्यूशन है, ये पॉइंट आप बहुत अच्छे से अपने पास नोट करो। स्टार्टिंग किसने करी है, आप बोलो कुतुब उद्दीन ऐबक ने। कंप्लीट किसने कराया है, कंप्लीटेड बाय इल्तुतमिश। कब कराया था स्टार्ट? Nine eleven ninety nine. Complete कब हुआ है? बारह सौ उनतीस। लेकिन फिर आप कहोगे कुछ टाइम के बाद इस पर लाइटनिंग या बिजली गिरने की वजह से इसके ऊपर की जो इमारतें हैं वो ख़राब हो गई थी, जिसे दोबारा बनवाया है।
आप कहोगे re establish restarted by Firoz Shah Tughlaq. Reconstruction किसने करा इसका? फिरोज शाह तुगलक ने। और फाइनल ये रिकंस्ट्रक्शन है और इसका रेनोवेशन भी कराया है। ये पॉइंट्स देखो जितने भी हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। रेनोवेशन किसने कराया इसका? सिकंदर लोधी। ये चारों पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं। देखो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हमने कुतुब मीनार के एक छोटे से पॉइंट से हमने पाँच छः सात चीज़ें समझी है। कुतुब मीनार ग्यारह सौ निन्यानवे में बनवाना स्टार्ट हुआ था, बारह सौ उनतीस में पूरा हुआ था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने स्टार्ट करा था, नंबर वन फ्लोर बनवा पाया था बस। और इसके अलावा 73 ऊंच मीटर ऊंची मीनार है, सबसे ऊंची मीनार है आप कहोगे। जो दोबारा कंस्ट्रक्शन करा फिरोज शाह तुगलक ने, रेनोवेशन कराया इसका सिकंदर लोधी ने। मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ तक सारे पॉइंट आपको समझ आ गए होंगे। देखो यही फ़ायदा होता है बस वीडियो से देखने का कि अगर आप सिंपल आंसर की देखोगे तो आपको वहाँ पे सिर्फ ऑप्शन नंबर फोर दिखेगा, लेकिन अगर हम डिटेल में डिस्कस करेंगे तो हम पूरी ही चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करेंगे। फॉर your reference Qutub Minar बनवाया कुतुबुद्दीन ऐबक ने, लेकिन किसके नाम पे बनवाया? ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पे। Safdarjung's tomb set in the middle of a garden was built by Nawab Shuja-ud-Daula in, कहाँ पर है ये टोम्ब? सिर्फ इतना सा सवाल है। ये जगह भी आपने सुनी होगी, कोई अगर दिल्ली को बिलोंग करता है या नॉर्थ इंडिया को बिलोंग करता है, ये जो है ये आपको जगह का ही नाम दिख रहा है सफदरगंज, ये जो है आपका दिल्ली के अंदर है। सफदरजंग जो है और इनकी टोम्ब भी जो है वो दिल्ली के अंदर ही है। आगे चलते हैं। डैश मैरिड मेहरुनिसा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Whom he gave the title of Noor Jahan, light of the world. अब लोगों ने नूर जहां देखा और सीधा उन्होंने शाहजहां टिक कर दिया। उन्हें लगा कि अच्छा कुछ शाहजहां से एसोसिएटेड होगा, मुमताज़ का कोई नाम होगा, जो कि बिल्कुल गलत आंसर है। फटाफट से ट्राई करो आप, इसका आंसर क्या होगा। मेहरुनिसा जो थी ये ऑलरेडी मैरिड थी। आपको थोड़ा थोड़ा अगर आइडिया है, अगर आपको स्टोरी पता है, नहीं पता मैं आपको बता देता हूँ। इसी के यहाँ एक काम करने वाला इंसान था अली कुली बेग जिसका नाम है, उससे मैरिड थी। उसे जहांगीर ने मरवाकर और इससे शादी कर ली थी और इसे टाइटल दे दिया था नूर जहां का, यानी लाइट ऑफ द वर्ल्ड का। तो फॉर योर रेफरेंस आंसर इसका होगा जहांगीर। जहांगीर ने शादी करी थी मेहरुनिसा से और इसे टाइटल दे दिया था नूर जहां का। आगे चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं। Dash died in 1605, nearly 50 years after his accession to the throne. He was buried outside of Agra at Sikandra. यानी सवाल ये है सिकंदरा में किसकी आप कहोगे मकबरा है, लेकिन एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये क्या अपने मकबरे के अंदर है। ये सवाल मैं आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगा। थोड़ा सा मैं आपको चाहूँगा कि आप अपना भी दिमाग लगाओ, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें मैं आपसे यहाँ डिस्कस कर रहा हूँ। लेकिन मेरा सवाल आपसे ये है, कौन सा ऐसा मुग़ल बादशाह था जिसे दफनाया भी गया था और जलाया भी गया था? आप थोड़ा सा इसके बारे में ज़रूर सोचना, अगर आपको इसका आंसर पता है बहुत बढ़िया बात है, अगर नहीं पता तो थोड़ा सा इसका मतलब तैयारी आपको बेहतरीन अपनी करनी है।
सोलह सौ पाँच में किसकी मृत्यु हुई? पच-, करीब करीब पचास साल के बाद सीट पे बैठने के, जो कि जिसकी जो, अ, जिसे बरी करा था, जिसे दफनाया गया था आगरा के सिकंदरा में। आंसर होगा इसका अकबर। हुमायूं का बेटा जो अकबर था, आप कहोगे कि उन्हें दफनाया गया था सो, जो मरे थे सोलह सौ पाँच में। और अब देखो यहाँ पर भी आप चीज़ों को रिलेट करके थोड़ा बहुत एलिमिनेशन ज़रूर लगा सकते हो। वो कैसे आपने बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगज़ेब, आपको ये अगर याद है कि ये सत्रह सौ सात में बना है तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर आंसर जो है शाहजहां नहीं हो सकता, क्योंकि सौ साल पहले की बात नहीं होगी, यानी शाहजहां भी नहीं हो सकता, औरंगज़ेब भी नहीं हो सकता। अब अगर आप जहांगीर की भी बात करते हो, जहांगीर के भी चांसेस बहुत कम है कि अगर जहांगीर सोलह सौ पाँच में मर गया होगा तो सौ साल का गैप नहीं आ सकता। मुझे उम्मीद है बेसिक कॉमन सेंस से भी आप इसका आंसर निकाल सकते हो, अगर आपको बाकी डिटेल नहीं भी पता तो। इसका करेक्ट आंसर है option number A, option number one, Akbar. Akbar का जो मकबरा है आप कहोगे वो सिकंदरा में है, आगरा के पास। Dash has been called the architect king as during his reign the world witnessed a unique development of arts and culture of the Mughal Empire. Architect king किसे कहा जाता है? फटाफट से इसका आंसर दो। किसे कहा जाता है आर्किटेक्ट किंग, ये सवाल है आपके लिए। अब ये चीज़ मैं ऑलरेडी कवर करा चुका हूँ, ये स्टेटमेंट इस टाइप से भी आपके सामने बन सकती है कि कौन ऐसा है जिसके समय में हम कहते हैं कि जिसे गोल्डन एज ऑफ आर्किटेक्चर, ये जो स्टेटमेंट है, ये जो लाइन है, ये किसके लिए इस्तेमाल होती है, ये भी पॉइंट आपके सामने उठ सकता है। फटाफट से ट्राई करो। इसका करेक्ट आंसर होगा शाहजहां। शाहजहां के टाइम पे हम कहेंगे काफ़ी सारी चीज़ें बनी, जैसे मैंने आपको बताया था जामा मस्जिद दिल्ली की, लाल किला, रेड फोर्ट, इसके अलावा आप कहोगे कि ताजमहल, और भी बहुत सारी चीज़ें इन्होंने बनवाई थी। तो करेक्ट आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर वन शाहजहां। मुझे उम्मीद है यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं, अगला पॉइंट देखते हैं। और मैं आप सभी को बता देता हूँ, जिसे भी यहाँ तक सवालों को सॉल्व करने में दिक्कत आ रही है, देखो आपको स्मार्ट वर्क थोड़ा सा करना है, आपके पास टाइम कम है। Unacademy Plus पे बहुत सारे कोर्सेज हैं, मैं आपको खुद पूरी History वहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, आप उसे ज्वाइन कर सकते हो प्लैटिनम बैच में। अलग से कुछ भी एक रुपया नहीं पे करना है आपको, जिसमें अभिनय sir, Pawan Rao sir, Rani ma'am, सभी एजुकेटर्स के सभी कोर्सेज हैं। बस वहाँ पर आप जब फाइनल पेमेंट करोगे, चाहे वो बारह महीने की हो, छः महीने की हो, तीन महीने की हो, आपको ये वाला डिस्काउंट कोड लगाना है पी एम। काफ़ी लोगों को डिस्काउंट कोड लगाने में दिक्कत आती है कि स्पेलिंग सही नहीं आ पा रही या फिर स्पेस डाल रहे हैं। मैं क्लियरली बता देता हूँ, बहुत सिंपल काम करा दिया आपके लिए। सिंपली पी एम लिख देना बिना स्पेस के, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। एंड अपनी तैयारी बेहतरीन तरीके करो, क्योंकि अब टाइम बहुत ज़्यादा आपके पास नहीं बचा, मुश्किल से आप कहोगे दो महीने, आप कह सकते हो दो एक महीने बचे हैं, और तैयारी पे पूरी अपनी जान लगा दो।
Mahatma Gandhi formed the Natal Indian Congress in the year, कौन से ईयर में महात्मा गांधी ने नेटल इंडियन कांग्रेस बनाई थी? फटाफट से बताओ भाई। और ये किसके लिए बनाई थी आपको शायद से कुछ याद हो, ये साउथ अफ्रीका से एसोसिएटेड है, ये आपकी इंडियन नेशनल कांग्रेस नहीं है। अगर नहीं इसके बारे में आइडिया तो ज़रूर पढ़ के जाना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। साउथ अफ्रीका की ये बात हो रही है और डिस्क्रिमिनेशन की ये बात हो रही है वहाँ पर, थोड़ा सा आप इस पर ज़रूर कॉल फरमाना अगर इसके बारे में आइडिया नहीं हो तो। ये नेटल इंडियन कांग्रेस जो है ये अट्ठारह सौ चौरानवे यानी 1894 में बनाई गई थी महात्मा गांधी के द्वारा। अब अगला सवाल कैसे पूछेगा, अगली बार यहाँ पर आपको फिल इन द ब्लैंक दे देंगे और कहेंगे dash found the Indian Natal Congress in the year 1894। देखो पैटर्न आपको समझना पड़ेगा तभी अपना काम बनेगा, अगर पैटर्न नहीं समझोगे तो दिक्कत आ सकती है। As a reaction to Rowlatt Act, dash was organized as National Humiliation Day. कौन सी ऐसी तारीख थी इनमें से आपने बहुत आपका फेमस इंसिडेंट्स है आपके इतिहास का, ये आपको बहुत अच्छे से पढ़ के जाना है क्योंकि ये ज़रूरी भी है आपके लिए। नेशनल ह्यूमिलिएशन डे जो है कौन सी तारीख को मनाया जाता है? 6 अप्रैल 1919 को मनाया गया था नेशनल ह्यूमिलिएशन डे। 6 अप्रैल 1919 के बाद है, किस चीज़ के रिएक्शन में? रॉलेट एक्ट के रिएक्शन में। The Sepoy Mutiny in India started from कहाँ? सिपॉय म्यूटिनी जिसे आप लार्जली बोलते हो रिवोल्ट ऑफ 1857, इनमें से कौन से शहर से स्टार्ट हुई थी बताओ भाई, कहाँ से इसमें से स्टार्ट हुई थी? अब ये आपको अगर कहानी नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला जो इंसान है जो इससे एसोसिएटेड है वो है मंगल पांडे। उसके बाद जो लार्जर टर्म पे जिसमें आप कहोगे कि निन्यानवे सोल्जर्स ने, सैनिकों ने मना कर दिया था वो जो आपकी गाय या सुअर की चर्बी वाली कारतूस का इस्तेमाल करने का, जिसे एनफील्ड राइफल में इस्तेमाल करा जाता था। ये जो पूरी कहानी है मेरठ की मैं आपको बता दूँ, जिसे ऑफिशियली आप कहते हो कि सिपॉय म्यूटिनी, यानी जो सिपाही थे वो विद्रोह करने लग गए थे चीज़ों का। ये कहाँ से स्टार्ट हुई है? ये मेरठ से स्टार्ट हुई थी। और आपको आइडिया होना चाहिए रिवोल्ट ऑफ 1857 प्लान्ड था 31 मई के लिए, लेकिन ये 10 मई को ही शुरुआत हो गया था सिपॉय म्यूटिनी की वजह से, जिसकी, जिसे माना जाता है कि बहुत बड़ा कारण है जल्दी स्टार्ट कर लेना, without preparation without planning start कर लेना रिवोल्ट ऑफ 1857 के फेलियर का। जल्दी स्टार्ट हो गया था कुछ दिन, जिसकी वजह से पहले से ही सबको भनक लग गई थी और बहुत अच्छे से रिवोल्ट आगे नहीं चल पाया। आगे चलते हैं, इसका आंसर ये है कि मेरठ से स्टार्ट हुआ था और लोग रात को ही चले गए थे दिल्ली, और जाके दिल्ली में जो हमारा मुगल बादशाह था बहादुर शाह, उसे अपना लीडर घोषित कर दिया था, जिसे बाद में हुमायूं के मकबरे के पास पकड़ लिया गया था और आपका बर्मा भेज दिया गया था। आजीवन वो वहीं रहे और वहीं पे उनकी मृत्यु हुई।
In which year was the East India Company incorporated for the exploitation of trade with the East and South East Asia and India? यानी कौन से ये यहाँ पर ये नहीं पूछ रहा अंग्रेज आपके देश में कब आए, ये सवाल नहीं है। सवाल ये है कि ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी है कौन से सन में बनी है। अब आपने पढ़ा होगा 31 दिसंबर 1600 को चार्टर दिया था। अब कंफ्यूजन काफ़ी लोगों को होती है कि 1600 या 1601, देखो ऑफिशियली 1600 चलेगा, लेकिन 1601 भी कभी भी आपको ऑप्शन में नहीं देंगे। सोल सन 1600 में बनी और आई, और इससे पहले ही आपको अगर आइडिया है तो मैं आपको बता दूं, पोर्चुगीज़ जो हैं और डच जो हैं ये आ चुके थे। पोर्चुगीज़ अपनी कंपनी भी बना चुकी थी, लेकिन डच ने अपनी कंपनी बनाई है 1602 में। तो आपको ये पॉइंट ध्यान रखना है कि डच वो हैं जो अंग्रेज़ों से पहले आए थे, लेकिन अपनी कंपनी उन्होंने अंग्रेज़ों के बाद बनाई है। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, इससे काफ़ी बार सवाल बनता है। यानी जब सीक्वेंस देखोगे सबसे ऊपर पोर्चुगीज़ है, फिर आए थे डच, फिर आए थे इंग्लिश, इसी टाइप से सीक्वेंस चलेगा। लेकिन अगर कंपनी की बात करो तो पोर्चुगीज़ है, फिर इंग्लिश है, फिर डच है। यानी ये पहले आ गए थे लेकिन इनकी कंपनी बनी थी बाद में, और ये जब आए थे तो कंपनी बनाकर ही अपनी आए थे। तो ये सीक्वेंस थोड़ा सा अलग चलता है, इस पॉइंट को आपको ध्यान रखना है। इसका आंसर 1600 है। The Indus water treaty was signed between dash and dash. अब ये कहने को इतिहास का सवाल है, कहने को आपकी ज्योग्राफी का सवाल है, कहने को आपकी स्टैटिक का सवाल है, लेकिन कुछ भी हो सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नेबरिंग कंट्रीज से बहुत सवाल आए थे CGL 18 में, और मान के चलना नेबरिंग कंट्रीज से हर बार सवाल बनते हैं, इस बार भी ज़रूर बनेंगे। ध्यान रखना पाकिस्तान में एक इंसान है परवेज़ मुशर्रफ, वो न्यूज़ में है। श्रीलंका की अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो श्रीलंका के जो प्रेसिडेंट हैं, पीएम है, ये दोनों के दोनों चेंज हुए, आपको इनके नाम पता होने चाहिए। अब नाम के साथ साथ आपको इनकी कैपिटल और करेंसी, ये ऑटोमेटिकली कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट बन जाती है, आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है। अगर मैं यूएस की बात करूं तो आपने सुना होगा जो वहाँ के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, उनका इम्पीचमेंट न्यूज़ में है। इसकी वजह से यूएस में जितनी भी आपकी कंपनीज हैं, बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इनके हेडक्वार्टर्स आपको बहुत अच्छे से पढ़ के जाने हैं। काफ़ी लोग को न्यूयॉर्क और वॉशिंगटन डीसी में कन्फ्यूज़न होता है, तो अच्छे से इसे पढ़ के जाना। इसकी करेंसी मैं आपको यहीं बता देता हूँ, यूएस डॉलर है, ये आपको पता होनी चाहिए। एंड इसके अलावा आपको जो नॉलेज होनी चाहिए वो चाइना के बारे में पूरी नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि चाइना हमेशा न्यूज़ में रहता है। जो पासेस हैं आपको पासेस अच्छे से पढ़ने, देखो बहुत सारे पॉइंट्स में मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ, उससे मैक्सिमम सवाल बने हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सबसे पहले ये पढ़ना, उसके बाद बाकी चीज़ें पढ़ना। एक चैनल्स है जैसे eight degree channel, nine degree channel, ten degree channel, great channel, ये सब आपको पता होना चाहिए। पाक स्ट्रेट ये पता होती है जनरली लोगों को। इसके अलावा कोको स्ट्रेट, ये जितने पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूँ ये आपको सारे के सारे फिंगर टिप्स पे होने चाहिए कि अगर आठ डिग्री चैनल पूछता हूँ तो किसके बीच में, नौ डिग्री किसके बीच में, दस डिग्री किसके बीच में, ग्रेट पाक कोको, ये जितने पॉइंट्स हैं ये सब आपको फिंगर टिप्स पे होने चाहिए। अगर नहीं पता अपने दस मिनट निकालो, अभी इसे पढ़ो, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला सवाल देखिए, समझ आई है, फटाफट से सवाल को पढ़ो। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत मुश्किल सवाल नहीं कहूँगा क्योंकि आपके इतिहास में इस सवाल को बहुत अहमियत दी जाती है। फटाफट से आंसर दो। Who attacked and looted the famous Somnath temple in 1026 AD? ये सवाल है आपके लिए। अब देखो पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, ये सन देना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि सोमनाथ मंदिर को बहुत बार लूटा गया है और एक सवाल थोड़ा कॉमन सेंस का बनता है कि वाई टेम्पल, मंदिर को ही क्यों लूटा गया है या मंदिरों को क्यों लूटे जाने की इतिहास में इतनी घटनाएं हैं। क्योंकि देखो मंदिर में दो बातें होती हैं, पहला तो गोल्ड या आप कहोगे मनी, क्योंकि जो पैसा है बहुत सारे लोग वहाँ चढ़ाते हैं, वो एक तरीके से आपको वहाँ पे स्टॉक होता जाता है। दूसरा पॉइंट ये है कि जो मुस्लिम्स आए थे वो आए थे इस्लाम को, इस्लाम का प्रचार करने, एंड काफ़ी सारे मुसलमान ऐसे थे जो कि मूर्ति पूजा यानी आइडोलेटरी के खिलाफ थे और वो चाहते थे कि अगर हम मंदिर पे अटैक करेंगे तो एक तीर से दो निशाने लगेंगे कि पैसे का पैसा मिलेगा और जो आइडोलेटरी है हम इस पे भी अटैक कर पाएंगे, यानी मूर्ति पूजन पे को भी हम ख़त्म कर पाएंगे। क्योंकि इस्लाम के अकॉर्डिंग जो अल्लाह है यानी जो भगवान है उनका, वो इतने महान है कि आप चाह कर भी उन्हें किसी मूर्ति का आकार नहीं दे सकते, आप उनकी शेप, साइज़ या इमेज नहीं बना सकते, इसलिए मूर्ति पूजन इस्लाम में बिल्कुल बैन है। लेकिन जो हिंदू धर्म है उसमें मूर्ति पूजन हम करते हैं। तो आपको मैं यहाँ पे ये पॉइंट बता रहा हूँ कि जो सोमनाथ मंदिर है गुजरात का, इसे लूटा गया था किसके द्वारा, महमूद ऑफ गजनी के द्वारा। आपको पॉइंट ध्यान रखना है, ये वही इंसान है जिसका आप कहते हो first successful invasion, first successful Turkish invasion जिसने करा है, आप इसका मानते हो। इससे पहले भी करा था, इसी के आप कहोगे एरिया से, तुर्की से ही आया था वो भी, सुबुक्तगीन नाम का एक इंसान, लेकिन वो आप कहोगे सक्सेसफुल नहीं माना जाता। फर्स्ट इन्वेजन अगर कोई आपसे पूछता है आप कहोगे बाय सुबुक्तगीन है। फर्स्ट सक्सेसफुल इन्वेजन आप कहोगे बाय महमूद ऑफ गजनी या महमूद गजनवी के नाम से भी जाना जाता है। और इसने बहुत सारी और भी जगहें लूटी हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपको मैं बताऊं 1006 में नागरकोट मंदिर, अब अगली बार सोमनाथ मंदिर ना पूछ के आपसे नागरकोट मंदिर पूछ लेगा, आपको पता होना चाहिए ये कहाँ पर है। अगर नहीं पता तो आप अभी इस चीज़ को पढ़ सकते हो। नागरकोट मंदिर कहाँ पर है मैं आपको हिंट दे देता हूँ, ये हिमाचल की साइड है। थोड़ा सा इसके बारे में आप पढ़ो कि सोमनाथ मंदिर कहाँ है, मैं हिंट दे रहा हूँ गुजरात में है। थोड़ा सा इसकी एग्जैक्ट लोकेशन पढ़ोगे लॉन्ग टर्म में फ़ायदा देगा। नागरकोट मंदिर जो है हिमाचल में है, इसकी भी एग्जैक्ट लोकेशन पढ़ोगे फ़ायदा देगा। For your reference correct answer इसका है कि 1026 एडी में लूटा था महमूद ऑफ गजनी ने, और इसके जाने के बाद ही मोहम्मद गोरी आया था। मोहम्मद गोरी के साथ ही अपने साथ ही हज़ारों गुलाम लाया था, जिसमें एक था कुतुबुद्दीन ऐबक, ये इसका गुलाम और दामाद था। इसने आके स्लेव या ममलुक वंश की शुरुआत करी थी। इसका जो गुलाम और दामाद था वो था इल्तुतमिश। जो जो पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूँ ध्यान रखने हैं। और इसे माना जाता रियल फाउंडर। इसके बाद बैठी थी सीट पर रजिया बेगम, जिसे रजिया सुल्तान आप मानते हो। इसी टाइप से पूरा सीक्वेंस आपका आगे चलता जाएगा। बहराम शाह उसके बाद बैठा है 1240 से 1242 तक। ये सीक्वेंस अगर आप अच्छे से समझते हो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा एंड कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा आपका इतिहास को लेके। आगे चलते हैं। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले फटाफट से ज़रा मुझे इसका आंसर बताना कि जो जेंगिस खान है, जिसे हम चंगेज़ खान के नाम से जानते हैं, ये कौन सी कंट्री से एसोसिएटेड है? फटाफट से बताओ भाई, कौन सी कंट्री से एसोसिएटेड है चंगेज़ खान या जेंगिस खान? और जेंगिस खान इसका असली नाम है ही नहीं, ये तो हम इसे इस नाम से जानते हैं सब लोग। जेंगिस खान जो है मंगोलिया से एसोसिएटेड है। आप कहते हो कि इतिहास का, एशिया का आपका सबसे क्रूअल लोगों में से एक माना जाता है चंगेज़ खान को, और दूसरा है तैमूर। ये दोनों नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और दोनों नाम बहुत ज़्यादा क्रूअल इंसानों के माने जाते हैं। आगे चलते हैं, हिंट दे देता हूँ, मंगोलिया से है, अगर किसी को अब भी ना पता हो मंगोलिया होगा इसका answer. Which of the following places was ruled by the Wadiyar dynasty? अब ये एंशिएंट का सवाल है। देखो मैं आप सभी को एक चीज़ क्लियरली बता देता हूँ, सबसे पहले आपको तैयार करनी है मिडीवल। मिडीवल के बाद आप मॉडर्न पढ़ो, मॉडर्न के बाद एंशिएंट पढ़ो। मतलब यहाँ चाहे जो भी सीक्वेंस बना लो, अगर आपकी मॉडर्न पहले से अच्छी है तो पहले आप एंशिएंट पढ़ सकते हो। सबसे ज़्यादा सवाल मिडीवल से बनते हैं, इस साल सबसे ज़्यादा सवाल मिडीवल से बने थे, तो सबसे पहले मिडीवल पढ़ के जाना, क्योंकि बहुत मुश्किल भी नहीं है और मार्क्स भी बिल्कुल फ्री के देती है। जैसे जितने सवाल आपको दिख रहे हैं बहुत मुश्किल सवाल नहीं है, कहीं से भी आप पढ़ोगे आप आराम से इन्हें तैयार कर सकते हो। अगर आपको नहीं समझ आ रहा कैसे तैयार करना है, मुश्किल लग रहे हैं सभी सवाल, तो आप चाहो मेरा खुद का कोर्स ज्वाइन कर सकते हो प्लैटिनम बैच Unacademy Plus पे। मेरे कोर्सेज के साथ साथ सभी के सारे कोर्सेज आपको मिल जाएंगे। डिस्काउंट कोड नीचे लिखा हुआ है, इसे लगाते ही आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। Which of the following places was ruled by Wadiyar dynasty? Ancient का सवाल है। मैसूर जो है, मैसूर किंगडम पे आप कहोगे जो आपका साउथ का है, मैं भी आपको फोटो भी दिखाता हूँ, उससे आपको बेटर तरीके समझ आएगा। जो एरिया आपको दिख रहा है करीब करीब आप कहोगे ये वाला वो एरिया है जहाँ पर ये रूल करते थे, that is south. Basically आप इसे लिंक करोगे कर्नाटक से, कुछ पोर्शन केरला से, कुछ पोर्शन आंध्रा का एंड कुछ पोर्शन तमिलनाडु का। मुझे उम्मीद है पॉइंट समझ आ गया होगा। ये कौन से का है, आप कहोगे ये है वाडियार डायनेस्टी का kingdom.
आगे चलते हैं, फटाफट से मुझे ज़रा इसका आंसर बताना है कौन सा एरिया है डैश स्ट्रेट। मुझे उम्मीद है इसका आंसर आप बता पाएंगे, फटाफट से बताओ भाई। ये जो एरिया है मैं आपको बता देता हूँ, ये पूरा एरिया गल्फ ऑफ मन्नार का पड़ता है या फिर आप बोलोगे पाक स्ट्रेट का पड़ता है, पाक स्ट्रेट का पड़ता है। ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, अभी मैंने पाँच मिनट पहले भी डिस्कस करा था। आगे चलते हैं। The Indian National Association was established in 1876 by dash in Calcutta. अब यहाँ पर आपको ऑप्शन जो देखने को मिलेंगे, एक्चुअल में दो लोगों ने मिलके बनाई है, हम ऐसा मानते हैं, जिसमें एक नाम है सुरेंद्र नाथ बनर्जी एंड जो दूसरा नाम है वो है आनंद मोहन बोस। इन दोनों ने मिलकर बनाई थी इंडियन नेशनल एसोसिएशन। और ये क्यों इंपॉर्टेंट है आप कहोगे, ये पहली हमारी आ, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसे हमने स्टार्ट करा था अंग्रेजों के खिलाफ ऑफिशियली। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना। और ये एंड में 1885 में जाकर merged with Indian National Congress, merged with Indian National Congress in 1885, ध्यान रखना है आपको। और ये बनी कब थी? 1876 में, ये डेट आपको ध्यान रखनी है। कौन दो इंसान एसोसिएटेड है इसके बनने से? सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस। तो इसका आंसर यहाँ पे सुरेंद्र नाथ बनर्जी आपको नहीं दिखे हैं, लेकिन आनंद मोहन बोस आपको दिख गए हैं। तो इसका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, आनंद मोहन बोस। आगे चलते हैं, ये फिर से एंशिएंट का सवाल आपके सामने है। Who was the founder of Chalukya dynasty? Chalukya dynasty इनमें से किसने स्थापित करी है, ये सवाल आया है आपके सामने, फटाफट बताओ भाई। चलो, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर वन, पुलकेशिन वन के द्वारा हम कहते हैं कि इन्होंने चालुक्य डायनेस्टी की स्थापना करी है। आपको पॉइंट ध्यान रखना है। और एंशिएंट में मेनली आप क्या करना, जो डायनेस्टीज हैं, डायनेस्टी जितनी भी आपको दिखे उनके फाउंडर सबसे पहले पढ़ लेना। उसके अलावा उनका जो किंगडम का एरिया है कहाँ पर है, साउथ में किस जगह पर है, सबसे ज़्यादा आपको इन दो पॉइंट्स पे फोकस करना है। ये आपको मैंने अप्रॉक्सीमेट एरिया यहाँ पे मार्क करके दे दिया है जिससे आप चीज़ों को समझ पाओ, क्योंकि मेरा ये मानना है पर्सनली कि जो मैप होता है, मैप से आप इजीली चीज़ों को लंबे समय तक याद कर सकते हो। आगे चलते हैं। Name the state Chandragupta one got in dowry from Licchavis. जब चंद्रगुप्त वन की शादी हुई थी लिच्छवी की प्रिंसेस से, जिसका नाम कुमार देवी था, तो दहेज में इन्हें कौन सा शहर, कौन सा राज्य, कौन सा एरिया मिला था? पाटलिपुत्र, साकेत, उज्जैन, प्रज्ञा। बताओ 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 क्या मिला था? पाटलिपुत्र, साकेत, उज्जैन या प्रयाग? इन्हें मिला था पाटलिपुत्र, जो असली में आज के टाइम पे आप कहोगे पटना है।
जो कि बिहार एरिया, बिहार से एसोसिएटेड है, बिहार की कैपिटल पटना है, जिसका पुराना नाम पाटलिपुत्र है। तो आप कहोगे बिहार वाला जो रीजन है इन्हें दहेज में मिला था लिच्छवी से, जब इनकी इनकी शादी लिच्छवी प्रिंसेस कुमार देवी से हुई थी। आगे चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं। The period between dash and dash in India's history is known as Delhi Sultanate. जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, बहुत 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 इंपॉर्टेंट आपके लिए पॉइंट है, आपको ध्यान रखना ही है। इसके ठीक बाद आप कहोगे यहाँ से स्टार्ट हो गया था मुगल साम्राज्य, मुगल डायनेस्टी यहाँ से स्टार्ट हो गई थी 1526 के बाद से। आप कहोगे यहाँ पे बाबर आया था और बाबर से लेकर ये पूरी कहानी चली थी औरंगज़ेब तक, जो कि 1707 में मरा था। और 1707 के बाद हम हम मानते हैं कि डाउनफॉल हुआ था, डिक्लाइन हुआ था ऑफ मुगल एम्पायर, जिसमें एक एक करके जो इसका बेटा था, चार इनके बेटे थे, जिसमें मुआज़्ज़िम जो है वो फाइनली बना था रूलर, आप कहोगे शाह आलम वन के नाम से। लेकिन यहाँ से धीरे धीरे कहानी बदलती गई, क्योंकि जितने भी आए most of them were not very capable as compare to earlier emperors, जैसे औरंगज़ेब है, शाहजहाँ है, बाबर है, हुमायूं है, अकबर है, जहांगीर है। तो यहाँ तक ही हम मेनली मानते हैं कि जो मेन मुगल डायनेस्टी है वो मानी जाती है, इसके आगे डाउनफॉल चलता है। दिल्ली सल्तनत जो है स्टार्ट होगी जब कुतुब उद्दीन ऐबक को बनाया जाएगा सुल्तान, जो ऑफिशियली वो कभी उस गद्दी पर नहीं बैठेगा, पॉइंट आपको ध्यान रखना है। वो स्टार्ट करेगा स्लेव डायनेस्टी, जिसे ममलुक डायनेस्टी के नाम से जानते हो। उसके बाद आके बैठेगा इल्तुतमिश, जिसे आप कहते हो रियल फाउंडर है, वो रियल फाउंडर माना जाता है आपकी स्लेव डायनेस्टी या ममलुक डायनेस्टी या दिल्ली सल्तनत का। उसके बाद आके बैठेगी यहाँ पर स्लेव डायनेस्टी में कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद आके बैठेगा इल्तुतमिश, उसके बाद रजिया बेगम, उसके बाद बहराम शाह, करते करते स्लेव डायनेस्टी ख़त्म होगी। फिर खिलजी डायनेस्टी आएगी जिसमें जलालुद्दीन खिलजी बैठेगा, उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी बैठेगा, ऐसे सीक्वेंस चलेगा। फिर तुगलक डायनेस्टी आएगी, फिर सैयद डायनेस्टी आएगी, फिर लोधी डायनेस्टी आएगी। और इसमें भी आप एक सिकंदर लोधी आपने नाम सुना होगा, ये सबसे ज़्यादा एसोसिएटेड है आपका, सबसे ज़्यादा फेमस है आपका लोधी लोधी डायनेस्टी से। एंड उसके बाद जो आएगा फिर बाबर आएगा, बाबर हमला करेगा जिसे सपोर्ट और भी लोग करेंगे। एंड फाइनली बाबर से ही स्टार्ट होगा आपका मुगल साम्राज्य और दिल्ली सल्तनत ख़त्म होगी। मैं उम्मीद करता हूँ आपको पॉइंट समझ आया होगा। देखो पॉइंट ये इंपॉर्टेंट है, सिर्फ याद करके काम नहीं बनेगा, समझ कर ही काम बनेगा। This is the reality and history बिना समझे आप नहीं कर पाएंगे। अगर दिक्कत आ रही है you can join my course, कोई टेंशन की बात नहीं है। कुछ क्लासेस अगर मिस भी हो गई हैं तो आप उनके रिकॉर्डिंग्स देख सकते हो। 1206 ईस्वी से 1526 ईस्वी तक जो माना जाता है दिल्ली सल्तनत का पीरियड माना जाता है। यहाँ पर जो भी थे ये सब सुल्तान थे, ध्यान रखना, और जो इसके बाद के थे वो बादशाह माने जाते हैं, तो वो दिल्ली सल्तनत नहीं मानी जाती। Vikramshila University was founded by dash a Pal king, Dharmapala, Pulakesin one, Rajendra Chola या मिहिर भोज।
धर्मपाल ने बनवाई थी विक्रमशील यूनिवर्सिटी, बहुत फेमस यूनिवर्सिटी है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ का आपको पढ़ के जाना है, एक विक्रमशील यूनिवर्सिटीज़ का, एक विक्रमशील यूनिवर्सिटी का, एक नालंदा यूनिवर्सिटी, और जो तीसरी आपको पढ़नी है वो तक्षशिला, तक्षशिला यूनिवर्सिटी के बारे में आपको पढ़ना है। अपने लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये ज़रूर बनती है क्योंकि इंडिया का ही पार्ट है और ये काफ़ी ज़्यादा कभी एक बार न्यूज़ में भी रहती है, हेरिटेज साइट्स यूनेस्को से एसोसिएटेड है। ये तीनों यूनिवर्सिटीज़ के बारे में आपको पढ़ के जाना है। आगे चलते हैं। विक्रमशील यूनिवर्सिटी बनवाई थी धर्मपाल ने, जो कि पाल किंग था। Who was the first what which was the first Muslim dynasty that ruled India? Again सिर्फ उसी सीक्वेंस से पूछा गया, कम से कम दसवां सवाल है ये। बहुत सवाल आपने अब तक देख लिए होंगे अगर आपने सारे के सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझे हैं, रिपीट हुए हैं। सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया स्लेव डायनेस्टी आई थी, जिसे ममलुक वंश भी बोला जाता है। इनके बाद आप कहोगे खिलजी डायनेस्टी आई थी, उसके बाद तुगलक डायनेस्टी आई थी, फिर बीच में सैयद डायनेस्टी आई थी, उसके बाद आई थी लोदी डायनेस्टी, उसके बाद आया था बाबर, उसके बाद हुमायूं, फिर अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगज़ेब, औरंगज़ेब के बाद शाह आलम वन। इसी टाइप से सीक्वेंस चलेगा और धीरे धीरे ब्रिटिशर्स आएंगे एंड फिर स्टार्ट हो जाएगा आपका कॉलोनियल पीरियड। आगे चलते हैं, इसका करेक्ट आंसर होगा स्लेव डायनेस्टी, जिसकी स्थापना करी थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने, लेकिन कभी उस कुर्सी पर नहीं बैठा था। उसके बाद जो उसका गुलाम और दामाद था इल्तुतमिश, वो आप उस कुर्सी पर बैठा था, जिसे माना जाता है real founder of slave dynasty. The Badami Chalukyas first had the capital at dash before they moved to Badami. इनकी जो कैपिटल थी चालुक्यास की कहाँ पर थी? ए होल में थी, ये ध्यान आपको याद याद रखना है। उसके बाद इन्होंने मूव करके इसे यहाँ पर ले गए थे। छोटा सा पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि कैपिटल जो इनकी शिफ्ट हुई थी वो ए होल से बदमी में हुई थी। Dash was the first Muslim ruler whose empire covered almost the whole of India up to its extreme south. इनमें से कौन है? जैसा मैंने आपको पहले बताया था, खिलजियों का सबसे मेन सुल्तान माना जाता है अलाउद्दीन खिलजी, जो खिलजी डायनेस्टी के दूसरे नंबर का सुल्तान है, जिसने अपने ही अपने से पहले जो सुल्तान थे जलालुद्दीन खिलजी, उनकी धोखे से हत्या कर कर उस कुर्सी पर बैठा था। लेकिन बैठने के बाद इसने बहुत बढ़िया काम करा और ऑलमोस्ट पूरा का पूरा इंडिया बिल्कुल साउथ तक इसने कवर करा। पॉइंट आपको ध्यान रखना है, अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। पहले मुस्लिम रूलर थे, ये पॉइंट ध्यान रखना। ये जो बलबन है, तुगलक है, ये तो है ही इनके बाद के। जलालुद्दीन खिलजी जो है, जो मैंने आपको बताया जिन्हें मारकर ये बैठे थे, ये इन्होंने इतना काम नहीं करा था जितना कि अलाउद्दीन खिलजी ने करा था। आगे चलते हैं।
The invasion of Delhi by Timur या तैमूर या तैमूर लंग, तीनों नाम चलते हैं in dash mark the end of Tughlaq empire. Tughlaq empire officially तो 1414 तक चला है, लेकिन अनऑफिशियली आप कहोगे कि जो तुगलक एम्पायर था वो इन्वेजन दिल्ली का जब तैमूर ने करा था तब ख़त्म हो गया था। तैमूर कहाँ से आया था? तुर्की या टर्की में एक जगह है समरकंद, वहाँ से आया था ये दिल्ली पर आक्रमण करने। और ध्यान रखना उस समय जो यहाँ का सुल्तान था आप कहोगे नसीरुद्दीन महमूद था, और इसके बाद आई सैयद डायनेस्टी जिसका खिज्र खान, खिज्र खान मैं आपको बता देता हूँ, वो बना आपका सुल्तान अगला। जो तुगलक एम्पायर ख़त्म हो गया, सैयद डायनेस्टी चालू हो गई, जो कि पहली शिया डायनेस्टी भी थी। अभी तक जो चल रहे थे सब सुन्नी चल रहे थे, अब पहली डायनेस्टी शिया जो है आप उसे कहते हो सैयद डायनेस्टी है। ध्यान रखनी है आपको ये बात, ठीक है। आगे चलते हैं। तैमूर ने हमला करा था 1398 में, जो माना जाता है कि जिसके बाद तुगलक साम्राज्य, तुगलक एम्पायर, तुगलक डायनेस्टी ख़त्म हो गई थी। आगे चलते हैं। अब देखो वही सवाल फिर से आ गया, who founded the Sayyid dynasty? Sayyid dynasty की स्थापना किसने करी थी? निज़ाम शाह, <clears throat> बहलोल खान, खिज्र खान या मोहम्मद बिन फरीद? इनमें से कौन है? अभी मैंने आपको आंसर बताया था, मुझे उम्मीद है आपको आंसर याद होगा। किसने, कौन ऐसा इनमें से है जिसने शुरुआत करी थी सैयद डायनेस्टी की? फटाफट बताओ भाई, किसे माना जाता है जिसने शुरुआत करी है सैयद डायनेस्टी की? ऑप्शन नंबर थ्री खिज्र खान होगा इसका सही आंसर। ये अभी हमने पहले देखा है, खिज्र खान आया था। खिज्र खान ने बेसिकली जो जब तैमूर ने हमला करा था तो वो खुद तैमूर और जो उसका बेटा शाहरुख खान है वो रहने नहीं आए थे, वो सिर्फ लूटपाट करने आए थे, लूटपाट करके चले गए थे और अपने केयर, अपनी तरफ से केयर टेकर बना दिया था खिज्र खान को, जिसने ऑफिशियली सैयद डायनेस्टी की शुरुआत करी, जो कि पहली शिया डायनेस्टी थी आपकी दिल्ली सल्तनत की, या आप कहोगे आपके देश की। खिज्र खान होगा इसका आंसर। एक और पॉइंट देखो मैं आपको कवर यहाँ पे कराना चाहूँगा जो कि आपके लिए मेरे हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है जो सिख गुरु हैं उनसे बहुत सवाल देखने को मिलते हैं। मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ, सिख गुरु से बहुत सवाल बनते हैं एंड चांसेस ये हैं कि कुछ ना कुछ आपको ज़रूर देखने को मिलेगा दोबारा। टोटल कितने गुरु हैं? दस। फटाफट मैं आपको की पॉइंट्स यहीं पे कवर कराने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले गुरु कौन से हैं? आप बोलोगे गुरु नानक देव। ये पॉइंट कवर कर लेना, काफ़ी लोगों को इसका आंसर ये बातें नहीं पता होती और मैं आपको बता देता हूँ ये जो पैदा हुए थे ये हुए थे तलवंडी में। तलवंडी कहाँ पर है? पंजाब में है। और इनकी डेथ हुई थी कहाँ पर? करतारपुर में। ये सब चीज़ें न्यूज़ में रहती है हर समय, इसलिए आपको पता होनी चाहिए। पैदा हुए थे तलवंडी पंजाब में, और वहाँ पर आप कहोगे एक गुरुद्वारा जिसे नानकाना साहिब बोला जाता है, और जहाँ पर इनकी मृत्यु हुई थी वो करतारपुर जगह है जिसे आप बोलते हो डेरा बाबा। इनके जो माता का नाम था आपको ध्यान रखना है, उनका नाम था तृप्ति, तृप्ता मदर का नाम। इनके जो फादर का नाम था उनका नाम था कालू जी। इनकी जो वाइफ का नाम था वो था सलुक्षणा, सुलक्षणा। थोड़ा थोड़ा आपको पॉइंट ध्यान में रखना है। और इन्होंने ही स्थापना करी थी नानक पंथ की। और ये उस जमाने के हैं जब आपका कहोगे जब लोधी और Babur, contemporary to Babur and Lodi, Ibrahim Lodi, आप कहोगे इब्राहिम लोधी एंड बा, बाबर के समय के हैं, समकालीन हैं, यानी उधर वो रूल कर रहे थे तब ये थे। इसके बाद कौन से आए, ये पूरा सीक्वेंस आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है दसवें गुरु तक। और उसके बाद जो फाइनली आए जिन्हें आप बंदा बहादुर बोलते हो, दसवें गुरु के बाद की बात मैं आपको बता रहा हूँ। बंदा बहादुर को गुरु नहीं माना जाता क्योंकि जो दसवें गुरु आपके थे उन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया था कि मेरे बाद कोई भी गुरु नहीं बनेगा। एंड उसके बाद सीधा सीधा क्लियरली मेंशन है गुरु गोविंद सिंह के द्वारा कि अब आदि ग्रंथ यानी जो आपके गुरु ग्रंथ साहिब है वो ही हमारे फाइनल गुरु माने जाएंगे। गुरु गोबिंद सिंह जो थे दसवें गुरु आपके थे। एंड इनके बाद जो इन्हीं का एक सेवक था जिनसे साउथ में मिले थे जब ये गए थे, एंड वहीं पर इन्हें बंदा बहादुर मिले थे। इन्होंने इनका जो स्ट्रगल था वो जारी रखा था खालसा के थ्रू, खालसा के थ्रू। ये जितने पॉइंट आपको सभी के सभी पॉइंट बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखने हैं। मुझे उम्मीद है आपको समझ आई होगी जो मैंने आपको आपको बात समझाई है, क्योंकि इससे बहुत सवाल देखने को मिलते हैं। कुछ और पॉइंट्स मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा, आप चाहो तो अपने पास नोट कर सकते हो। ये है कि गोल्डन टेम्पल जो ऑफिशियली है गुरुद्वारा हरमंदर साहिब, इसकी नींव किसने रखी थी? इसकी नींव यानी पहली ईंट आप कहोगे किसने रखी थी? ये सूफी संत थे मियां मीर, इन्होंने रखी थी। और किसने इसका कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करवाया था? कंस्ट्रक्शन स्टार्टेड बाय, बताओ भाई, ट्राई करो फटाफट, किसने इसका कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कराया था गुरुद्वारा हरमंदर साहिब, जिसे आज आप गोल्डन टेम्पल के नाम से जानते हो, किसने कराया था इसे स्टार्ट? ट्राई करो भाई फटाफट। देखो मैं आपको सारा ही सीक्वेंस बता देता हूँ। जो पहले गुरु आए थे वो गुरु नानक थे, है ना, हमने यहाँ कवर करा था। रुको मैं आपको यहीं मेंशन करता हूँ। पहले जो आए थे वो आए थे गुरु नानक। जो दूसरे गुरु आए थे वो आए थे गुरु अंगद देव।
इन्होंने एक गुरमुखी लिपि, जिसमें आप बोलते हो लिखने वाली जो पंजाबी है, गुरमुखी लिपि, वो स्टार्ट गुरमुखी स्क्रिप्ट चालू करी थी। और जो लंगर है उसे रेगुलराइज कराया था, उसे एक फॉर्म दिया था प्रॉपर कि हाँ भाई ये लंगर है। और इनके पास ही गए थे हुमायूं आशीर्वाद लेने जब हुमायूं हार गए थे। इसके बाद जो आए तीसरे नंबर के गुरु, आपको ध्यान रखना है, मैं यहाँ मेंशन कर देता हूँ, गुरु अमरदास। इनसे मिलने गए थे अकबर, जहाँ पर इन्होंने अपनी गद्दी बना रखी थी गोइंदवाल में। उसके बाद चौथे नंबर पे जो आपके आते हैं वो आते हैं गुरु रामदास। ये गुरु रामदास वही हैं जिन्हें आप कहोगे अकबर इनके काफ़ी अच्छे दोस्त थे और अकबर ने ही इन्हें 500 बीघा ज़मीन दी थी जिस पे इन्होंने बनाया था गुरु रामदास नगर, जो आज अमृतसर के नाम से जाना जाता है। ध्यान रखना, उसे बनाने के लिए किसने ज़मीन दी थी? आप कहोगे अकबर ने ज़मीन दी थी। इसी वजह से जो अमृतसर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसे आप बोलते हो गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। इनके बाद जो पाँचवें नंबर के गुरु बने वो बने गुरु अर्जन देव। इन्हें सच्चे बादशाह के नाम से आप जानते हो, ध्यान रखना इस चीज़ को। और इन्होंने स्टार्ट करा था आप कहोगे गुरुद्वारा हरमंदर साहिब यानी गोल्डन टेम्पल का। गोल्डन टेम्पल बनवाना इन्होंने स्टार्ट करा था, बिल्कुल आपको ये पॉइंट ध्यान रखना है। इनके बाद जो सिक्स्थ गुरु हैं आप कहोगे वो है गुरु हरगोबिंद। हरगोबिंद छठे गुरु हैं और इन्होंने सिख आर्मी बनवाई थी क्योंकि आप कहोगे कि जो गुरु अर्जन देव है उस समय की वो बात है जब रिवोल्ट ऑफ खुसरो एक हुआ था, जिस गुरु अर्जन देव को जहांगीर ने मृत्यु मृत्युदंड दे दिया था। उसके बाद से सिख वर्सेस मुस्लिम का जो इशू है उठा है। गुरु हरगोबिंद ने सिख आर्मी बनवाई और लोगों को कहा कि भैया अब हमें धर्म की रक्षा करनी है, धर्म के लिए लड़ना है और जो हुआ है हमारे साथ गलत उसके बदले हमें बदला लेना है। जो सातवें गुरु आए, मैं यहाँ मेंशन करता हूँ, आए गुरु हर राय। गुरु हर राय जो है ये शाहजहां औरंगज़ेब के टाइम के आप कह सकते हो। और इन्होंने ही ध्यान रखना जब सामूगढ़ के युद्ध में दारा शिकोह हारा था तो वो इन्हीं से जाकर मिला था, ध्यान रखना। उसके बाद जो आठवें नंबर के आपके गुरु आते हैं, इसका चाहो तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, वो है गुरु हरकिशन, हरकिशन या हरकृष्ण, ठीक है। इसके बाद जो नौवें नंबर के आपके गुरु आए, मैं आपको यहाँ मेंशन कर देता हूँ, स्पेस कम है, कोशिश मेरी ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको डेटा दे दूँ मैं इस सेशन में। गुरु तेग बहादुर, ठीक है। जो दसवें गुरु आपके आए, जैसे मैंने आपको बताया, वो है गुरु गोबिंद सिंह। इसके बाद कोई गुरु नहीं आए। इसके बाद ये माना गया दसवें गुरु के बाद जो हमारे फाइनल गुरु है वो आदि ग्रंथ है, यानी गुरु ग्रंथ साहिब है, जो वो आ, इनके रिलीजियस टेक्स्ट है, उसे माना गया फाइनल जो इनके गुरु है कि वो फाइनल गुरु मानी जाएगी। एंड इसके बाद जो स्ट्रगल कैरी करा वो करा बंदा बहादुर ने।
बंदा बहादुर ने स्ट्रगल कैरी करा और उसी दौरान आप कहोगे कि जितना भी ये स्ट्रगल है ये हुआ। बंदा सिंह बहादुर है, ये गुरु नहीं माने जाते, ध्यान रखना। इन्होंने शरबत खालसा या फिर गुरमत गुरमत्ता सिस्टम जो है इन्होंने चालू करा था। और इसके बाद मैं आपको कहूँगा कि धीरे धीरे चीज़ें आगे बढ़ती गई। इनके डेथ के बाद इन्हें फ़र्रुख शेयर ने मरवाया था जो उस समय का मुगल बादशाह था। इसके बाद चीज़ें टूटती चली गई। फाइनली एक और इंसान है जो मैं आपको नाम बताना चाहता हूँ, बीच में बहुत तगड़ा ब्रेक है और 1792 की मैं बात आपसे कर रहा हूँ, वहाँ से हम बात करते हैं महाराजा रंजीत सिंह की। ये है पूरी पिक्चर सिखिज्म की। मुझे उम्मीद है आपको चीज़ें सीखने में मज़ा आई हो, मज़ा आया।
अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी तैयारी Unacademy Plus से करिए। Unacademy की लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करिए, अपना एग्जाम चूज करिए और उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन पर करने के बाद आपको रेफरल कोड की जगह डिस्काउंट कोड एंटर करना है PMYT। ये डिस्काउंट कोड एंटर करते ही आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और ये डिस्काउंट कोड पूरे Unacademy पर वैलिड है, भले ही आप UPSC, SSC, bank, CDS, NDA, state PSC, UGC, IIT, NEET किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, PMYT ये डिस्काउंट कोड लगाइए, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा।